मनुखदे प्राणां दिच पूरंता दी तलाश है ऐसा गुरुवाणी फर्मान कर दिए अधूरा अपन मनुखणू अखरगर है अधूरे मनुखदी पैचान चिन्ता तुर होवेगा अधूरे मनुखदी पैचान बेचैन होवेगा प्रिशान होवेगा अधूरे मनुखदी पैचान हर वक्त फिकरां चोवेगा, चिंता चोवेगा अधूरे मनुखदी पैचान उदे मन देज कोई टिकाओ नहीं होगे मनुख पूरन तादी तलास कर रहे है जितने चिर्टक एपूरा हो नहीं जान्दा, बेचैन रहेगा, चिंता तुर रहेगा, प्रिशान रहेगा, इदा मन बटगदा रहेगा हर उस मनुख नो समझ लेना चाहिएदा है, जे मेरे मन देज टिकाओ नहीं, बेचैनी है, चिंता है, मैं अधूरा हूँ देखिया गया है, अधूरा साजो समान अधूरी वस्तो काबले इस्तेमाल भी नहीं होंदी, जैसे मकान दियां दिवारां ते खडियां च्छत कोई नहीं, अधूरा है, एक काबले रियाइश नहीं है अधूरी संगीत दीधुन, अस्थाई है, अंतरा नहीं है, एक काबले शुनीद नहीं सुनन दिचरास नहीं होगा अधूरी कवता जे दिच पर करन पूरा नहीं है, पले कुछ भी नहीं पहएगा गर्ज के अधूरा पन मनुक नु अकरदाए ते चंगा नहीं लगदा तलाश पूरन दा दिए, जीवन भर जो कुछ मनों को लबदा है, खोजदा है, पूरन होन वास्ते है पर होन्दा की ये, एक दिन जद प्राण निकल जानें, लोग की केनन फ्राणा पूरा हो गए भारत दिच एही केनन पूरा हो गए, हद्ध हो गई जमेया अधूरा, जीवेया अधूरा, मर गए तो उपर मोर लाई जा रही है, पूरा हो गए पूरा हो गए, पूरा हो गए पर मैं अर्ज करां, जो जमेया अधूरा है, जीवेया अधूरा है, मरेया भी अधूरा है ये कोई पूरा नहीं हो या पूरा किस तरहं हो वेगा पूरे नल जुड के ही पूरा होएगा उझे नहीं होएगा मुनुक जिस जिस चीज़ नल जुड़गा है वो वस्तु हुआ सरीर दिया लोडां दी पूर। टी ते करदें यानी मन नो पूरा नहीं करदें दन मिल गया है महलमाडियां मिल गई यहने प्रवार मिल गई अधूरा पन अखरदरेंद है मानसिक तलत है तो मन किस्त्राँ पूरा होए पूरे नल जुड़के ही पूरा हो सकद है तो पूरा काउन है आद पूरन मद पूरन अंत पूरन परमेशुरे पूरन ते प्रमातम है परमेशुरे जितने चिर्थक कोई उस नल जुड़या नहीं मामेश चोटी दा धनवान है अधूर है चोटी दा गुणवान है अधूर है चोटी दा शक्ती शाली है अधूर है अधूर है पूरे नल जुड़न दा वसीला पूरा प्रब आरादेया पूरा जांका नाओ नानिक पूरा पाया पूरे के गुण गाओ उस पूरे दे गुण गांदेयां गांदेयां मनों को पूरन हो जांद है यह ढंग है किसे पहलवान दे गुण गायन करनाल कोई मनों को पहलवान नहीं हो जांद है किसे धनवान दे गुण गायन करन नल कोई धनवान नहीं हो जानदा ते किसे हुकमरान दे गुण गायन करन नल भी कोई हुकमरान नहीं हो जानदा भगवान दे गुण गायन करन वाला भगवान ही हो जानदा प्रमात्मा देगीत गानवाला प्रमात्मा वर गई हो जानदा है हर का भगत सो हर ही जया जे प्रमात्मा पूरन है तो जो प्रमात्मा नल जुड़ गया हो भी पूर है ऐसे पूरन पुरुखदियां कुछ अलामता ने पैचान ने मैं पहले अर्श कीती सी अलामतां तो पता चल जानदा है फलाणा बंदा रोगी है बिमार है फिर वैद हकीम डॉक्टर ने ओर रोग दी अलामत वेख के एवी कह देने तेनों फलाणा रोग है कुछ अलामता ने ऐसी है जिन्नों वेख के कहा जन्दा है मनुक मूरख है जिमें हर मनुक उन्नों अलामतां दी समझ नहीं हों दी लक्षणां दी समझ नहीं हों दी किसे किसे नहीं हों दी है यह मनुक मूरख है इरानी सूफी संत साधी के निने दो चीज अखल तीरा यास्त दम फरो बस्तन दो गल्ला मनुखदे हलके पण दिया निशानियाने मूरख दिया निशानियाने इनना दो लक्षना तो पैचान कर सकते हो ये बंदा मूरख है बड़े दिया निल सुनना दो चीज अकल तीरा यास्त दम फरो बस्तन गुफटम बवकत खमोशी बवकत खमोशी गुफटम बोलन दे वकत चुप कर जाना ते चुप करन दे वकत सबा देच बोल पैना ए मूरख ता दे दो लक्षन शेक साधीन जी बयान करता है कुछ अलामता ने दिस पेंदा है ए मनुक स्याना है कुछ लक्षन ने जिना दे अधारते किया जान दे ए मनुक खुबसूरत है मैं ओ दिन भी अर्ज कीती सी बद्ती लक्षन दे सेने भगत नाम देव ले प्रणवे ना नाम देव ना के बिना ना सोहे बत्ती लक्षन शरीरक सुवपन दे बत्ती लक्षन मने गए ले लक्षन तो अलामता तो पता चल दे सुन्दर है लक्षन दस देने क्रूप है लक्षन दस देने सेना है लक्षन दस देने मूरक है कुछ लक्षन ही दस देने कुछ अलामता ही दस देनी है ने ए मनुक चोटी दा धनवान है पाई गुर्दासी केंदेने धन धर्ती विच दबिये मस्तक परवाने बावे इसने हीरे मोती सोना चांदी जमीन देज दफन कीता हुए पर यदे मत्य ते प्रगट हो जानदा है ये धनवान है उदियां आक्डियां यां गल्ना उदि तर्जे बयाने उदा रैन सें दस दिन धाई चोटी धनवान है अलामता दस देदियां गरीब है मुफलिस है निरधन है तो अलामता ही दस देदियां ने अए पूरन पूर्ख है एती संग्त है एते रबनल जड़े है तो ओ अलामता की ने एक गुरु अरजन देवजी ने दस्यान में थोड़े सामने छे दिया च्छे उचारन करके ते फिर उना दी व्यक्या तुछ बुद्धी अनसार थोड़े सामने रखनी है सलोक है सलोक सैंस्कृती आखरी पंक्ती है खट लखन पूरन पुर्खे नानेक नाम साद सवजने सस्कृत देच छे नो केंदेने खट खष्ट केंदेने प्राकृत देच खट खट दा मतलब छे गुरु अरजन देवजी वाहराजी केंदेने खट लखन पूरन पुर्खे नानेक नाम साद सवजने छे लक्षने छे अलामताने अगरो किसे देच होवन ते पूरन पुरुख है मुकंबल इंसान है मैं फिर अर्ज करना हर मनुक नो अलामत दी समझ नहीं हो दी जिवे मैं आपनो सर्वन कराया सी रोतक देच मैं गव ले ले ते रोतक देई संद भाई जीमन शाज सिंग मैंनो कैं लगे आपकी ले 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 ये ये बेड़े लक्षना दी का हुए ओके होगे जाके उन्हानो लक्षना दी समझ सी मैंनो नहीं सी हर मनुक नो पूरन पुरुख दे लक्षना दा पता नहीं हो दा अलामता दा हर एक मनुक दे को लग्यान नहीं हो दा गुरुवरजन देव जी महराज के दिन छे लक्षन ने अगर किसे दिछ दिखाई देन वो पूरन पुरुख है खट लक्षन पूरन पुरुख है नानक नाम साद सवज्जने ए छे लक्षन केड़े ने छे पंग्तियां देख महराज ने ब्यान कीते ने मैं पहले थो नुप पढ़ के सुना देयां मंत्र राम राम नामं ध्यानं सर्बत्र पूरने एक ग्यानं सम दुख सुखं जुगत निर मलनिर वैरने दो दियालं सर्बत्र जी पंच दोख बिवर्जते इन भोजनं गोपाल कीर्टनं अलिप माया जल कमल रहते चार उपदेशं सम्मित्र सत्रे भगवंत भगत भावने पंच परनिंदाने सरोत सर्वणं आप त्याग सगल रेन के चे खट लखन पूरन पुरखे नानक नाम साध सवज्जन इस सत पंग्तियां दा सलोक है छें पंग्तियां दे चे मेरे पादशा छें लक्षनां दा ब्यान कर देने जो कोई थोड़े जियां धार्मक लोग होंगे अभ्यास कर दे होंगे अमरतवे ले उटके तोड़ी सोज बोज मिली होवे उना दी पकड़ देच गल आवे लाजमी आवे इच्छें लक्षन एक दफ़ा पढ़के मैं फिर सुनावा मंत्र राम राम नामंग ध्यानं सर्वत्र पूरने द्यालंग सर्वत्र जी पंचे दोख बिवर्जते ज्यानंग सम दुख सुखं जुगत निर्मल निर्वेरने द्यालंग सर्बत्र जी पंचे दोख बिवर्जते भोजनंग गोपाल कीर्तनंग अलिप माया जल कर मिल रहते उपदेशंग समित्र सत्रे भगवंत भगत भावने परनिंदाने सरोत सर्वनंग आपत्याग सगल रेन के खट लखन पूरन पुर्खे नानक नाम साद सवज्जने एच्छे लख्षणने पूरन पुर्ख दे उनु कहने ने संत उनु कहने ने सादू उनु कहने ने पूरन पुर्ख उन में एवी कह दे है पूरन पुर्ख हर शैर देचे नहीं होंदे हर शेयर देचे शेयर गुर्दवारे दस भी मिल जानगे पूरन पुरुखते कभी नहीं लबना मैंनू पंजाज साल होगें न कथा कर देया बर्मन कर देया मैं अपटी जिन्द की पंच सत इस तरह देपुर्शिक जगद देच देखे जिनानू देखके मैं कह सकना पूरन पुरुखते दो करोड़ दी काउम ते पंच सत बंदेयाज तक मिले लए इस तरह हिंदुआ देच भी उगलियां ते गिने जानवाले पुरुखने हैं जिनानू कह सकने पूरन पुरुखते विद्वान हो जाना कलाकार हो जाना धन्वान हो जाना चंगा पाठी हो जाना चंगा कीर्तनी हो जाना चंगा कथा वाचक हो जाना गुस्ताखी माफ ए पूरन पुरुखते लक्षन नहीं नहीं इस चकर जना पहना ए लेक्चर बहुत अच्छा दे लेंदे ये कीर्टन बहुत वदिया कर लेंदे ये पाठ बड़ा शुद कर लेंदे ये पूरण पुरुख देलक्षन नहीं नहीं ये भी मैं अर्ज करते हूं ये पूरुख बनेया जाए पूरण पुरुख हो सके साधन नहीं साधन नहीं जैसे इत्वों मैं जाना है निकटवरती शेहर देच तो मैं कार देच बैठगा है कार ते एक साधन है ये चलेगी ते मैंनों कुछाएगी साधन मनजल नहीं होंदी कार देच बैठगा है ते दा मतलब नहीं और मनजल ते कहुँच गया साधन साधन होंदे ने मन्जल मन्जल हों दिये साधन मनोरत दी पूरती वास्ते हों दे साधन मन्जल तक पहुंचन वास्ते हों दे कीर्थन कथा एक साधन ते हो सक दे पूरन पुर्ख होन दे कीर्थन कथा करनवाला पाठ करनवाला पूरन पुर्ख है एक कथा ही ने दान पुन करन वाला सेवा करन वाला पूरन पुरुख है एक पूरन पुरुख कोई बन सके इस सारे करम साधन ने साधन ने तिस साधन लक्षदी पूरती वास्ते हों देने एक होर भी है छोटे साधना देनाल वड़े लक्ष दी पूरती नहीं होंदी जैसे कभी रहीम कहेंदेने सौचुयां दी खल देनालवी नगारा नहीं मड़ेया जानदा नगारा पता है जद मड़ेने वो उठ दी खल दा कहिंदे सो चुयां दी खालवी लाले ये नगारा नहीं मड़े आ जाएगा कभी रहीम कहिंदे छोटे साधना देनाल वड़े मनोर्थ दी पूर्ती नहीं होंदी किसे वड़े लक्ष दी पूर्ती करन वास्ते साधन भी बहुत वड़े चाहिए बिना साधन तो लक्ष दी पूर्ती नहीं होएगे तो पूरण पुरुख दे मेरे पात्षा जो छे लक्षन दस्दे ने तुछ बुद्धी अंसार में थ्वड़े सामने रखा मंत्र राम राम नामंग ध्यानंग सरबत्र पूर ने गुरु गरन साथ दिछ हजारा नाम ने ते हर नाम दी व्याख्या ते अर्थ कीते ने गुरु अर्जन देवजी ने राम देवी में थोनू अर्थ सर्वन क्रामा जो गुरु अर्जन देवजी ने खुद कीते ने शिरी राम चंद जहें रूप ना रेखेया बनवाली चकर पान दर्स अनूपया गुरु अर्जन देव जी जो अनूपम है जिदा कोई चकर चेन नहीं जिदा कोई रंग रूप नहीं ति जो जर्रे जर्रे चरमे आँए उन्हों केंदने शिरी राम शिरी राम चंद शिरी राम चंद जहें रूप ना रेखे इश्वर एक महान शक्ती है निरा कार है उसे तो सारा आकार आंदा है इस सारे आकार बड़े द्यान नल सुन लेना उस तो आंदेन जिदा कोई आकार में इस सारे रूप उस तो आंदेन जिदा कोई रूप ने आरूप है अनूप है इस सारे रंग उस तो आंदेन जिदा कोई रंग नहीं है चकर चेन और बरन जाद और पात नहिंजे रूप रंग और रेक बेक कोई कह न सकत तुसी यह नहीं कह सकते रब गो रहा है काल है साम रहा है इस सारे रंग उस तो अम देन जेदा कोई रंग नहीं इस सारे रूप उस तो अम देन जेदा कोई रूप नहीं इस सारा आकार उस तो अम देन जेदा कोई आकार नहीं इस सारे मख़बान दी छाप भी उसे तो आऊंदी है जिदा कोई मख़ब नहीं है कोई मख़ब नहीं जाप साब पढ़ देओ ना ना मस्तंग अमजबे ना मस्तस्त अजबे ना मश्कार ए प्रभू तेरा कोई मख़ब नहीं है तेरा कोई मजब नहीं है नमस्तन अमजवे अमजब है तेरा कोई मजब नहीं सारा रंग रूप आकार मजब धरम दी साधना ग्यान विग्यान उसे तो आमद है जेदा कोई रंग रूप नहीं है ऐसी युक व्यापक शक्ति है